तो ऊदू नेक्ड कुस्टन में हम लोग आते हैं आपके जुए हैं नेक् psy कुस्टन है हमारा भारति संग्वात के भार्गलिक आधारों का परिक्षन कीजिए पहले तो कुर्ष्टन को समझेना हैं किस कुर्ष्टन की रिक्वाइर्मेंट का दिमां का हैं कई लोग कुछ नहीं समझ नहीं पाते हैं भारती संगवात के भगुलिक आधार तो सबसे पहले तिहां पे आप लोग पॉलिटी में जानती है संगवात क्या होता है तो आपको संगवात को डिफाइंड करना है और उसमें इस्पेसिफिक रूप से भारती संगवात लिया गया है उसको डिफाइंड करना है कि उसकी में पोइंट क्या है भारती संगवात के भागलिक अधारों का परिक्षंड करना है एक्जामीन दा जोग्राफिकल बेसिस ऑफ इंडियन फेडरलिज्म तो यहाँ पर भॉगलिक आधारों का परिक्षन का मतलब क्या है इस कोश्चन का मतलब तो यहाँ पर एक कुश्चन को ध्यान से समझना है यहाँ पर कुश्चन यह पूछना चाहता है कि भारती संगवात जो एडॉट किया गया आप्टर इंडेपेंडेंडेंस तन्ता के प्रस्चाहत जो है भारत में कई सारे हमारे पास एकात्मक्सासन पढ़ना ली थी अध्यक थी संवार प्रिट शंगवात नहीं है हमारा इसमें भी केंदरी के सरकार को अधिक सक्थियां दिए तो उसको ही हमने इस तरीके से क्यों अड़ाप्ट किया तो उस कंट्रेस में कौन-कौन से वे तत्व थे ऐ बाते थी आधार थे जिन्होंने सभिधान पर निर्मताओं को भारत के संदर में जो अड़ाप्ट किया गया वह अनुकूल लगा उनको उप्यूक दिखाए दिया कि संदर में भारत जैसे राष्ट के लिए एक महत्पून संदर में कौन कौन से अमारे पास आधार थे उनका यहां पर जिखर करना नहीं पर बता दो जर्लीं कई लोग प्राकर्टिक समस्थ आते तो कई लोग नेचरल वर्ड न लिखा रहता है तो नेचरल समझते अधर अधे मतलब प्राकर्टिक तत्वों को ले करके चलते हैं तो यहां तो और नेतोल फेक्टर लेकोग्स का श्यूंवर्ञ भोगणिक कारक। गश्यूंम ken। सबॉस्ट है थो मीद में थे दोर्द्थ सिंस लेकर चलते हैं नेचलूल फेक्टर साथ जोगरफिकल फेक्टर्स लेकिन ऐसा नहीं है यहाँ पर ध्यान रखने जब नैचल crime丘। तो हम लोग सिफ नैचुरल जो अर्थ पर एक्जिस्स करते हैं उन्हीं फैक्टर्स पर ध्यान देते हैं जैसे आपका उच्चावच रिलिप्स परवत पढ़ार मैदान क्लाइमेट जलवायू स्वाइल टो यह सब है नेचुरल फैक्टोर में आएंग लेकिन से ओस जे चलिए कि बात करते हैं तो यह चीज से से नोट डाउन का लीजीए चलिक्तुर करते हैं तो इसमें नैच्टोर स्क्रेक्ट 1991 की बात करते हैं है सांस्क budsन प्रपकतर के सकते हैं वो भी इसके अंतरगत क्या होता है आपका जो है इंक्लूड होता है तो जब भी भॉगलिक जैसे हम कहा है कि भॉगलिक प्रदेश एक दीजामपल पूछा जा आप से कि भारत में किसी भॉगलिक प्रदेश का उधारन दीजे या फिर हम लोग नौर्थ इस्ट की जो स्टेट इसका हम लोग उत्तरपूर्वी भारत अलक से नाम देते हैं उत्तरपूर्वी भारत चाहते हैं यह पर्वु भारत यह प्राकर्तिक समानाटाएं भी मिलती हैं है यहां पर जो आपके रिलिफ्स है, क्लाइमेट है, लगभग समान है, और साथ यसाथ यहाँ पर सांस्कृतिक समानता भी मिलती है, यहाँ पर प्राकर्तिक प्लस सांस्कृतिक समानता, यहाँ पर रहने वाले अधिकांस ट्राइब से सांस्कृतिक समानता भी यहाँ पर मिलती है, तो इस आधार पर उत्त्तरपुर्वी भारत के उत्तरपुर्भी राज जी जब रृडृजों करते है यह भौगुलिक प्रदे इसका उधारन हो जाता है आगी बहात समझ में यह प्राकरतिक प्रदेश को दार है तो वहां पर उस पठार के कंटेक्स में उसको वर्ड यूज किया गया तो यहां पर ध्यान रखने की जर्वत है कि जब भी भागुलिक का रखा है तो प्राकरतिक प्लस मानवी सांस्कितिक दोनों ही आधारों को लिखना है तो यह तो मैंने एक वर्ड क्लिर कि आपको उसके लवाइब इस क्रूश्चन में एंसर में क्या आएगा तो सबसे पहला में आप फेस संगवाद की प्रिवासा रिवासा करने पड़ेगी आपको तो संगवाद को दिफाइन करना है तो संगवाद में संभवाद है कि मुख्या रुप्य संभवाद में जो है दो सरकारे होती है .. एक तो होता है .. स॥.. एक अत्मक्त सरकार की prata कर almost तुए एक ही सासन.. एक ही सरकार होती जो फूब छेटरपे करती हो है.. नियंद्रा रगती है .. राज्य सासन करती है.. तो जब किसी राज्य में राज्य का मतलब यहां पर पॉलिटिकल राज्य स्टेट से ले करके चल रहे हैं किसी भी देश में दो सरकारे हो और दोनों सरकारों के कारे क्या होते हैं आपके बटे वह पते है और दोनों ही सरकारे उपने इपने छित्र में आपको क्या करते सतंध्र, इसी विवस्था है । संगभाद करते हैं। भारत में संगभाद Conference का अपना है ँप महारत में दीख जातो हैं पहले मुख्य औरूपसे दो स्थानी सरकार अधfte टिन सर्कारस देखे जा सकते हैं लेकिन मुख्य रूप से दो इस समय कि समय सभृधान निर्मांड 자 सोमय ले करके चला हगा आध्यों कि संय और बाद नही स्थानी सरकार बहुत केरा तो तो आपके जो है कि भारती जो संग है वह राज्यों के भी समझोते का परिणाम नहीं है कि किसी भी राज्य को भारत से अलग होने का अधिकार नहीं है संग से अलग होने का अधिकार नहीं है ये सविधानिक प्रावधान है तो यहां पर एक तो ये कि संगवात में किसी भी राज्यको भारती संगवात के तहद किंद्र सरकार को जो है अतरिक्त सकतियां दी गई है दोनों की सक्तियां पराबर नहीं है जबकि अधिकांस्ता संगी राज्यों में संगी देशों में क्या होता है यह दो या जुतने भी सरकारे उनके बीच में दो या दो सदिक सरकारे जो भी उनके बीच में सत्ता का समान रूप से क्या होता है आपके जो है विकिंद्री करण होता है लेकिन यहाँ पर किन सरकार राज सरकार दो अलगलग सरकारों को निर्मान किया गया लेकिन किन सरकार को अतरिक सक्तियां दी गई राज सरकार के तुलना में ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि भारत विवित्ताओं से भरा देश है कई सारे चीजे जो है येदि किसी एक सत्ता को अधिक सक्तिया नहीं दी जाती तो भारत कई टुक्डों में बठने के सम्माधे रहोना बनी रह दी सांस्क्रितिक समाज चिुक्प बित्धा मिलती है इतनी बड़ी भgetic century जी भính विस्थार मिलता है एक्ता में बंधे रहने की सम्मावना क्या होती कहीं कंज़ोन हो जाती तो देश की एक्ता को खंड़ता को बनाया रखने के लिए national integration के लिए राज्टिक एकी करन के लिए जो है कुछ सक्तियां हमारे भारत में केंद सरकार को क्या की गया त्रिक दी गई है तो यहाँ पे हम थोड़ा सा भारती संगवात है क्या उसके कंटेक्स में एक परग्राफ डिसकस करेंगे वह जादा नहीं थोड़ा सा जैसे मैंने यहाँ पर दो कॉइंट से लिए जादा न स्थानिक केंद्री राज सरकार में अधिकारों के वित्रण के रुप में परिवासित किया जा सकता है लेकिन सभी के अधिकार समान नहीं है केंद्री सरकार के अधिकार को जो है अधिक अधिकार दिये गए यहाँ पे संग की सर्वचुत्ता को स्विकार किया गया है अर्थ संखी सरुचता하죠 क्यों करके इसी संगी राज 끼 की भावती संग कर नों पॉर्सपरिक सहंत्य और समझユे現 पर आधारिध में संग सरकार ध्uk Formula सब्सक्रा द्रेत नमो निर्दारन के जाता है सबी सब्सक्राइब लोग जा Patrol पाल्यनिक से Tea। तो इस तरीके से एक बेसिक थोड़ा सा पता देना हमें जो है कि भारती संगवात का मतलब क्या है दूसरा फिर अब आएंगे कि भारत में इस संगवात को ही क्यों अपनाये गया और उसमें भी संग की सरोचता को क्यों स्विकार किया गया संग की सरोषता को स्विकार करने के पीछे का कारण बता है राश्ट्री एकिकरन, राजनीतिक एकिकरन, कि राश्ट की एकता बनी रहे, देश कई तुकडों में वाजित ना हो जाए, इसके लिएक सरोषता का होना जोहरी था, क्योंकि भारत ने बहुत ज़्यादा क्या मिलती है, आपके समाधिक सांस्कितिक धार्मिक विवित्ता मिलती है, प्रादेशिक विवित्ता मिलती है, तो इतने बड़े और भारत के भागलिक विस्तार बहुत बड़े छेत्रा में है, इस कारण से उनको एक साथ समेटने के लिए हमारे पस एक केंद्री सत्ता पर अधिक कारण होने की जरुवत कौंसुस की गई इस कारांच से इसको स्विकार किया गया अब इसके लावा कौन-कौन से भौगलिक कारक थे जो आपके जो है तो कौन-कौन से भौगलिक आधार थे संगवात को अपनाने के लिए उनके कुछ इस पॉइंट्स देखेंगे तो उसमें से आपका इंसर निकल आएगा भारती संगवात के भौगलिक आधार की बात करें कि अधार तो भारत में संगवात को ही क्यों अपनाया गया कि आई बात समझ में तो उसके लिए सबसे पहला जो फैक्टर व्रियाद भारत का व्रियाद भौगलिक विस्तार आपके जोए लार्ज जोग्रफिकल एक्स्टेंशन राइट तो इससे क्या फरक पड़ेगा हम लोग जानते कि भारत का जो विस्तार है आपका पूरे छितरफल की बात करें एक बहुत बड़ा छितरफल पूरा भारत का हमारा जोए खड़ी टूथ लाइक संथिंग जो भी आपको याद होगा डिटा वो डाल सकते हैं भारत का भौगली छितरफल कितने आपके जोए तो पूरा छितरफल एक बहुत बड़ा विस्तार है अब यहाँ पर इदि माल लेते हैं कि संगवात की जग हम एकात्मक सरकार ले लेते ए कैसे नियंदृत कर पाती उस पर अच्छे से सासन कर पाती कर नहीं कर पाती है सभी छितरों के विकास के लिए समान रूप से ध्यान दे पाती है नहीं दे पाती है तो इतने बड़े भृत भौगलिक विस्तार होने के कारय since समिधान निरमाताओं को संग भाध ही भारत के ल संगवाद को चुना आइवल समझ में तो पहला पॉइंट हो गया आपका विरियत भाउगलिक विस्तार कि दूसरा कि भुवा कृतिक विवित्ता भारत में प्राकृतिक आधार की बात करें तो भुवा कृतिक विवित्ता है भुवा कृतिक विवित्ता करें कि पर पढ़ारी छेत्र है कोई मैदानी छेत्र है कोई सै दी शेत्र है तो फिर से पूरी एक प्रवा कि सरकार होने से अलग लग व poz कि आधार पर डेफिनीट्ली वहान की समस्यां अलग होती है चुनोतियां अलग होती है तो वहाँ के सभी छेत्रों के विकास के लिए अलग-लग रन्नीतियों के जर्वत होती है जो वहाँ के छेत्र के अधार पर इस्थित रन्नीती इस्थानी लोग या स्थानी सरकार ही जो है तो केंसर का दिल्ली में बैट करके एंदि हम उत्रखंड के विकास के लिए पॉलिसी बनाते हैं वहां के समस्याओं सम्हावनाओं को सोचते हैं और उसके वहां के लोगों के विकास के लिए वहां के लोगों के क्रिसी उद्योगादी के विकास के संदर में पॉलिसी बनाते है तो वह उतनी उप्यूत नहीं हो सकती क्योंकि वहाँ पे भुवाकृती जो है उन्होंतर डिफरेंट है मैदानी छेतर की तुलना में दक्षनी भारत की तुलना में डिफरेंट है डिफिनेटली भुवाकती वित्ता होने की कारण परवती छेतरों के लिए अलग विकासाथमक scroll ने तीच है समाजिक सानस्कृतिक विसिस्ता वहां के अलग होती है समाजिक सानस्कृतिक रूपसे वहां बर अलग से उनकी और सिर्णायार्टकों को समझांत होती एंगजने सब्चांज समझे सकती है तो आख्येस्टिक विविट्टा किया सम्षियां को जलबाई विविट्टा अलग लग छेत्रों में वरस्ते इन सब काड़ों से अलग लग छेत्रों की जो आवसकता है और समस्याएं दोनों के आवथी अलग होती है जो हागिस्थानी सर्कार के द्वारब अच्छे से पूर्ति की जा सकती हूं जो cuánt हमारा जो है हो था जो है मेंड पॉइंट यह है कि हमारे देश में अत्याथिक सामाजिक सांस्कृतिक विवित्ता मिलती है सामाजिक सांस्कृतिक भिन्नता मिलती है हमारे देश में क्या आपका जो है अत्याथिक सामाजिक अस्कृतिक भिन्नता मिलती है कि अब इसका संगवात से क्या मतलब है अब इतनी अजिक सामाजिक सांस्कितिक भिंद्धा है एक सरकार को उन सभी सामाजिक सांस्कितिक है भिंद्धा वाले लोगों के लिए रर्णिती बनाने की जिम्मेदारी दे दे तो हो सकता है उतने अच्छे से उनकी भावनाओं को उनकी requirements को एक मुख्य केंद्री सरकार न समझ भाएं तो समाजिक सांस्कितिक विविधित्ता को हमें यहां पर हमारे पस्समस्य कहा थी जब भारत प्रिम विवित्ताव बनाया भी रखना था और साथ ह इक प्रनाय रखना था तो सभी होने के संवाना संधר्ष रूना के समय यह जो समाजिक सांस्कितिक विविधित्ता है समाजिक सांस्कितिक सभी अलग लग छेद्रों की अपनी पहचान है वह भी बनी रहे और इनके भी संघर्ष टकराओ भी नौं यह हमारे समने चुनोदी थी तो इस समस्य का समाधान भी किस पर निजर आता है में संघवात सासन परणाल किसि समाजिक सांस्कितिक समान्ता को क्या रखा गया समाजिक समान्ता ke अधार पर राज्यों की निर्मान पर जोड़ दिया गया तकि वैं इक य हुझा क impost एक जो है एक्ता में बंदेर रह सके हर वहाण की राज्य सरकार उसके एक्वर्डिंग अच्छे से उनके क्या कर क्या हो बनी रहे भासा भी वित्ता इस इसी में भी डाल सकते हों इतने सारी भासाओं को बनाये रखना और साथ ही साथ राश्चेकता को बनाये रखना इसके लिए संग्वाद प्रणाली तें कि अलग अलग भासाओं के अधार पे सबसे पहला हमारा जो राज्जों का निर्माण किया गया इस्तर पर नहीं हो इसके लिए इस तरीके से देखा जाए तो एसे भागोलिक आधार थे प्राकर्तिक और मानवी सांस्कृतिक आधार थे जो संगबाद को एक उप्यूक स्वासन परणाली के रुप में इस्थापित करते हैं और ये मुख्य रुप से भोगलिक आधार है जो मुख्य रुप से धार्मिक विवित्ता भी थी तो फिर से धर्मे के अधार पे देपी राज्जों को निर्माण नहीं किया गया है लेकिन धर्म रिप्रेक्षिता को समाहिद करते हुए कि इन सरकार कुछ अत्रिक सकतियां दी गई कि धर्मे के अधार पे किसी भी छेत्रमेदी कोई टकरा होता है तो उसके लिए वह क्या करत है तो इस तरीके से देखा जाए तो संगभाद भारत में जो अपनाये गया कि उसके लिए कौन-कौन से भोगलिक आधार की बात करें तो फीछे जो मैंने डिसके उन्हीं पॉइंट्स को आपको ले करके लिखना है बाकी मैंने यहां पर इंसर फॉर्म में डिसक्स किया हुआ है कि भोगलिक कारकों में भॉगलिक कारकों का युगदान रहा है पहला हिमालय परोती छे दुसरा उत्री इस सब अलगलग भुआ करते कुछ समता रही है वह साय भिन्यता रही है तो इन सब की अस्थित्व को बनाए रखना और साथ ही साथ जो है सभी छेत्रों का विकास समान रूप से हो इस में प्रादेशी का समान थी उसके कारण से भी विकास में क्या थी प्रादेशी का समान था रिजनल डिस्पेडिटी मिलती है तो इसके कारण से भी में राज सरकार ज्यादा उप्यूग नजर आती है कि किन सरकार अपने पुर्य देश के लिए रणनिती बनाती है राज सरकार अपने स्थाने जरुतों के अधार तो उसमें क्या करती है आपका परिवर्तन कर उसको इंप्लिमेंट करती है और इंडिपेंड रूप से कुछ रणनितीया बनाती है तो इस तरीके से इस सभी चीजे है प्राकतिक संसादनों का विशम वित्रन भी इसके लिए ज तरीके सेंडल करना है मैंने जो लिए जो डाउन कर सकते हैं